नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका study for civil services में। कई बार कई सारे स्टूडेंट्स के ये सवाल जरूर रहता है कि यूपीपीएससी आयोग के ये जो तीन एग्जाम हैं, पहला है यूपी पीसीएस, दूसरा है यूपी का आरओ आरओ यानी कि samiksha adhikari और sahayak samiksha adhikari, तीसरा है beo यानी कि खंड शिक्षा अधिकारी। क्या इन तीनों exam की एक साथ प्रिपरेशन करके एक ही material पढ़ के और इन तीनों में सिलेक्शन लिया जा सकता है? मेरा आंसर है नहीं, कतई नहीं। जमीन आसमान का अंतर है। पहले आप समझिए पूरी चीजें। देखिए, पहली बात, pcs में तीन स्टेजेस होती हैं। एक हो गया प्री, ठीक है, ये हो गई क्वालिफाइंग यानी कि छटनी वाली स्टेज, ठीक। इसके बाद होता है फिर इसका मेंस, और जितनी नंबर की पोस्ट होती है उसके सिर्फ पंद्रह गुना लोग जो है सिलेक्ट होके मेंस में जाते हैं। समझ में आ गई बात कि नहीं? तो मेंस होता है फिर पंद्रह सौ नंबर का और सौ नंबर का इंटरव्यू होता है, तो सोलह सौ नंबर में यहाँ पे फाइनल रैंकिंग मिलती है। मतलब जो भी आप S D M, D S P, B D O, R A R T O, नायब तहसीलदार जो भी बनेंगे आप, वो pcs में मेंस प्लस इंटरव्यू सोलह सौ नंबर से आप बन पाते हैं, ठीक है। आर ओ आर ओ में क्या है, यहाँ पे सिर्फ दो स्टेजेस है। एक हो गया प्री, ये हो गया एलिमिनेशन स्टेज, छटनी वाली, ठीक है। यहाँ पे सिलेक्शन किसके बेसिस पे होता है, सिर्फ और सिर्फ मेंस के बेसिस पे। तो आर ओ आर ओ यानी कि samiksha adhikari और sahayak samiksha adhikari में सिलेक्शन होता है सिर्फ और सिर्फ मेंस के बेसिस पे होता है, कोई इंटरव्यू नहीं होता है इसमें, ठीक है। तो ये यहाँ पे दो स्टेज हो गया। beo में भी ऐसा ही है कि पहली स्टेज हो गई प्री यानी कि छटनी वाली स्टेज, और उसके बाद मेंस के बेसिस पे सिलेक्शन होता है, यहाँ पे भी कोई इंटरव्यू नहीं है। तीनों स्टेजेस में यूपीपीएससी के इन तीनों exam में जितनी नंबर ऑफ पोस्ट होती हैं उसके सिर्फ पंद्रह गुना लोग प्री में सिलेक्ट होके मेंस में जाते हैं। ये बात बहुत ध्यान देने वाली है। दूसरी बात ये कि तीनों exam में वन थर्ड निगेटिव मार्किंग अब इंट्रोड्यूस कर दी गई है, तो एक्चुअली में ये तीनों exam तो जो है टफ तो हैं, ठीक है। अब और डिफरेंस समझते हैं। देखिए, यूपी pcs जो प्री होता है इसमें आपका प्री में जीएस होता है और सीसेट होता है, ठीक। pcs के प्री में जो जीएस होता है उसमें आपको डेढ़ सौ क्वेश्चन आते हैं, ठीक है, और दो सौ नंबर का होता है ये प्री, ठीक। इसी में से कट ऑफ निकलता है जीएस वाले से। यहाँ पे दूसरा पेपर जो होता है सीसेट वाला, उसमें पांच सेक्शन होते हैं, English, Hindi, interpersonal skill, reasoning और एप्टीट्यूड, ठीक। तो यहाँ पे ये पेपर तो दो सौ नंबर का ही होता है, लेकिन इसमें आपको सिर्फ और सिर्फ थर्टी थ्री परसेंट नंबर लाने होते हैं क्वालिफाई करने के लिए, जबकि सीसेट वाला पेपर ना आरओ में होता है ना beo में होता है, ठीक है।
प्री वहाँ पे क्या हुआ, पीसीएस का GS plus C set. RO में प्री क्या होता है भाई, आरओ में 200 नंबर का होता है प्री टोटल, जीएस के 140 सवाल आते हैं और 140 नंबर का होता है ये। 60 सवाल हिंदी के आते हैं और 60 नंबर का होता है, तो टोटल मिला के 200 क्वेश्चन आते हैं आरओ में और 200 नंबर का प्री होता है, ठीक। beo में आप देखें तो beo में जो प्री होता है उसमें 120 क्वेश्चन होते हैं और 300 नंबर का होता है, ढाई नंबर का यहाँ पे एक क्वेश्चन होता है, ठीक है। अब और समझिए आरओ और beo में डिफरेंस क्या है कि भाई आरओ में जो प्री वाली जीएस होती है, जो जिसमें 140 क्वेश्चन आते हैं, इसी में रीजनिंग के क्वेश्चन भी आ जाते हैं, ठीक है। तो आरओ में आती है क्या रीजनिंग, 140 वाले जीएस वाले पेपर में ही। beo में क्या होता है, जो 120 वाला जो प्री है, ठीक है, जो क्वालिफाइंग स्टेज है, इसमें रीजनिंग तो आती ही आती है, लेकिन इसमें आपको एप्टीट्यूड के क्वेश्चन भी दिए जाते हैं। तो beo और आरओ के प्री में भी डिफरेंसेस हैं, ठीक है। दूसरी चीज मेंस की अगर आप बात करें, भाई मेंस में तो पूरा का पूरा खेला ही हो गया है। आप देखिए आरओ का मेंस होता है 400 नंबर का, 400 नंबर का हो गया, ठीक है। 400 नंबर में क्या क्या चीजें हैं, देखो यहाँ पे जीएस क्या है, ऑब्जेक्टिव है 120 नंबर की, 120 क्वेश्चन आते हैं, 120 नंबर होते हैं यहाँ पे, ठीक है। वन थर्ड निगेटिव मार्किंग होती है यहाँ पे। 60 नंबर की ऑब्जेक्टिव हिंदी होती है, जो यहाँ पे सिलेबस होता है प्री का, उससे एक पॉइंट कम यहाँ पे सिलेबस होता है। यहाँ पे हिंदी के 60 क्वेश्चन आते हैं प्री में, यहाँ पे हिंदी के 30 क्वेश्चन आते हैं मेंस में, 30 क्वेश्चन 60 नंबर, ठीक है। और 100 नंबर का परंपरागत होता है, उसमें गद्यांश होता है, संक्षेपण होता है, पत्र लेखन होता है, प्लस ग्रामर होती है, ठीक है। और यहाँ पे 120 नंबर के 3 हिंदी निबंध लिखने होते हैं। निबंध किसमें लिखने होते हैं, हिंदी में। कई सारे स्टूडेंट पूछ चुके हैं कि क्या इंग्लिश में लिख सकते हैं, नहीं लिख सकते हैं। लिखोगे फाड़ फोड़ के कॉपी फेंक दी जाएगी, भगा दिए जाओगे, ये है बात, ठीक। अब जो है beo में अगर आए मेंस में, भाई मेंस beo में होता है 400 नंबर का, ठीक है। तो 400 नंबर में यहाँ पे क्या है, 200 नंबर का जीएस का पेपर होता है। यहाँ क्या है, जीएस ऑब्जेक्टिव है मेंस में। beo में क्या है, जीएस सब्जेक्टिव है, लिखना पड़ेगा, ठीक है। और बल्कि beo में बड़ा टिपिकल होता है, 200 नंबर का जो जीएस का पेपर होता है उसमें 125 वर्ड के 10 क्वेश्चन आते हैं 10 नंबर के, 50 वर्ड के 10 क्वेश्चन आते हैं 6 नंबर के, 25 वर्ड के 20 क्वेश्चन आते हैं 2 नंबर के। तो 40 क्वेश्चन beo में आपको जीएस वाले पेपर में बाकायदा लिखने पड़ेंगे उसके आंसर।
डिस्क्रिप्टिव, आप समझ रहे हैं कि नहीं, ऑब्जेक्टिव नहीं है यहाँ पे, ठीक है। और 200 नंबर में हिंदी और निबंध का पेपर होता है, इसमें भी निबंध हिंदी में ही लिखना पड़ता है और यहाँ पे निबंध आते हैं दो, ठीक। तो आप समझ सकते हैं कि बीईओ और आरओ के मेंस में एकदम इंटायरली डिफरेंट है ये। यहाँ पे क्या है, जीएसआरई ऑब्जेक्टिव, यहाँ पे क्या है, जीएसआरई सब्जेक्टिव, 40 क्वेश्चन, और वो भी 125 वर्ड, 50 वर्ड, 25 वर्ड, बाकायदा इसमें आंसर राइटिंग प्रैक्टिस करनी होती है। बीओ की 2019 में लास्ट वैकेंसी आई थी, 2020 में इसका रिजल्ट आया था और उसमें से 300 पोस्ट में से करीबन 100 post study for civil services के स्टूडेंट ने एक्वायर करी थी। सारे प्रूफ दिए हुए हैं। उस टाइम बीओ की एजेंसी में, मतलब जो वैकेंसी थी उसमें मैक्सिमम पोस्ट सारे study for civil services वाले स्टूडेंट ने एक्वायर की थी, ठीक है। तो यहाँ पे बीईओ हो गया और आरओ में, ठीक है। अब ये दोनों तो बच्चा बच्चा वाली डिफरेंसेस हो गए। अब आता है बाप वाला डिफरेंस। बाप क्या है, pcs, ठीक है। pcs से आरओ आरओ की और बीओ की कोई बराबरी नहीं हो सकती, साफ बात है। देखिए मैं आपको एक बात बताऊं, यूपीपीएससी आयोग के लिए उत्तर प्रदेश में विभिन्न तरह के यूट्यूब चैनल हैं, कोचिंग हैं और बहुत सारे मीठी मीठी बातें करके आप लोगों को फंसाने वाले लोग हैं। इसीलिए वो लोग जो है आजकल जितने भी बैचेस चला रहे हैं ना, pcs के बैचेस एक हज़ार रुपये में, इसके बैचेस एक हज़ार रुपये में, भाई देखो लाइव क्लासेस से इन सब की तैयारी हो ही नहीं सकती है। आप वीडियो वगैरह ज़रूर देख लो अंडरस्टैंडिंग के लिए। अब आप बताइए कि बीओ का 200 का जीएस है, ये 40 क्वेश्चन आएंगे 125 वर्ड के, 50 वर्ड के, 25 वर्ड के। जब तक आप इसमें आंसर राइटिंग नहीं करोगे सिलेक्शन कभी जीवन में नहीं हो सकता है। आप समझ रहे हैं कि नहीं? हिंदी निबंध है, हिंदी जो है इसमें पेपर है कन्वेंशनल वाला है, इसमें भी 100 नंबर की क्योंकि हिंदी आती है, उसी में जो है पूरा सामान्य हिंदी का है पूरा, ठीक है। तो उसमें पत्र लेखन भी आते हैं, आरओ की तरह ही होता है, थोड़ा सा सिलेबस चेंज है बस इसमें। उनको आप थ्योरी पढ़ के नहीं कर सकते हो, आपको लिखना पड़ेगा। इसीलिए study for civil services के आरओ वाले ग्रुप में भी हम लगातार जो कन्वेंशनल हिंदी का होता है या फिर बीओ वाले ग्रुप में जब मेंस का चलाएंगे तो बाकायदा टास्क देते हैं। हर एक जो सिलेबस के पॉइंट है उसके चार चार पांच पांच टास्क कराते हैं, वो अलग। कंप्लीट जो जिस तरह से पूरा का पूरा पेपर की test series with model answer और फीडबैक के साथ पूरा चेकिंग करते हैं वो अलग। तो पूरी आंसर राइटिंग प्रैक्टिस करवाते हैं भाई मेंस में, आरओ हो चाहे बीओ हो, तब जाके सिलेक्शन होते हैं। ऐसे नहीं हो जाता है क्लास वास करके। आप लोगों को गलत जो है चीजें फैलाई जा रही हैं। study for civil services में मीठा झूठ नहीं परोसा जाता है, कड़वा सच परोसा जाता है, ठीक है। तो हम बात कर रहे थे बाप की।
बापूजी कौन है? ये है। 1500 नंबर का मेंस ये है। आप समझ रहे हैं कि नहीं? 120 नंबर की जीएस है, छह पेपर हैं जीएस के, GS one, GS two, GS three, GS four, GS पांच, जीएस छह, और छह लिखने हैं। इसमें क्या है, इसमें दो टाइप के क्वेश्चन होते हैं, 125 वर्ड के और जो है 200 वर्ड के। आप समझ रहे हैं कि नहीं? 20-20 क्वेश्चन आते हैं हर पेपर में। तीन घंटे के अंदर पेपर को पूरा अटेम्प्ट करना बहुत बड़ी बात मानी जाती है। पूरा पेपर अगर आप इसमें अटेम्प्ट भी कर लो ना तो आराम से सिलेक्शन होने के चांसेस रहते हैं। तो हलवा ना समझो गुरु, pcs बिल्कुल अलग चीज है। यहाँ पे बाकायदा 1200 नंबर का जीएस का लिखना पड़ेगा, और वो भी इसका अगर आप सिलेबस देख लोगे ना मेंस का, uppsc मेंस का सिलेबस में कई सारे एग्जाम्स आ सकते हैं, कभी उठा के देखना। छह पन्ने का बाकायदा विस्तृत सिलेबस है, हर एक पॉइंट में 18 से 20 जो है स्पेसिफिक पॉइंट है। जैसे जीएस वन है उसमें पॉइंट है, जीएस टू में पॉइंट है, जीएस थ्री में खूब सारे पॉइंट है, जीएस फोर, जीएस पांच, जीएस छह। तो एक एक जीएस में कई सारे पॉइंट्स हैं। आप समझ रहे हैं कि नहीं? इतना बड़ा सिलेबस है ना इसका कि उसमें कई सारे एग्जाम beo और आरओ जैसे समा सकते हैं। तो pcs की बराबरी कभी आरओ beo से मत करा करो। pcs और आरओ और beo की तीनों की जो प्री की जीएस है वो मान सकते हैं कि थोड़ा बहुत कॉमन है, उसमें भी क्वेश्चन पूछने के तरीके में डिफरेंस होता है। आप देखिए, ये सब चीजें आप लोग नहीं समझ पाते हैं। हम 9 साल से इसी फील्ड में हैं और study for civil services से uppsc के सारे exam में सबसे ज्यादा सिलेक्शन होते रहे हैं। आप कहीं भी कोई भी कोचिंग पढ़ें एक्स वाई जेड, आप पाएंगे कि content study for civil services का ही है, किसी तरह तोड़ मरोड़ के परोसा गया है। अगर ना मानो तो मिला लेना, पहले उनका कंटेंट देखना फिर हमारे से मिलाना, पॉइंट टू पॉइंट। बहुत सारी चीजें आप पाएंगे कि कॉमन है। बल्कि हमारे पेड क्विज वगैरह और टेस्ट सीरीज वगैरह भी कर रहे हैं लोग, उसके लिए हम काफ़ी स्टेप लेने वाले हैं, लीगल एक्शन लेने वाले हैं और पूरा का पूरा प्रारूप ही चेंज करने वाले हैं बहुत जल्द। ठीक है, तो pcs में 112 का तो जीएस हो गया, 1200 नंबर का जीएस हो गया, 150 नंबर के एसे हो गए तीन। अच्छा, यहां इन दोनों में जो निबंध है आरओ और beo में हिंदी में आपको लिखने होते हैं, हिंदी निबंध है। pcs में क्या है, निबंध में इतनी छूट है कि आप हिंदी या इंग्लिश किसी में लिख सकते हैं। ठीक, 150 नंबर का यहाँ हिंदी है pcs में भी, और इसके मार्क्स बाकायदा रैंक में इंक्लूड करे जाते हैं। तो अब दोबारा कोई भी ये नहीं पूछेगा तिथल आलोती बीओती और पीथियत की तैयारी एक थात एती थिलेक्तन मटेरियल थे कल के क्या हम थिलेक्ट हो सकते हैं? नहीं हो सकते हो। समझ में आ गई बात पूरी कि नहीं?
beo और आरओ ये भी बहुत टफ एग्जाम है, दोनों का अलग-अलग पैटर्न है भाई। प्री में जो जीएस वाला कंपोनेंट अगर आप हटा दो तो बहुत ज्यादा डिफरेंसेस हैं सब में। आपने देखा कि आरओ और beo तक में डिफरेंसेस हैं, दोनों का जीएस में ही डिफरेंसेस हैं मेंस में, ठीक है, हिंदी में भी डिफरेंसेस हैं, और प्लस क्वेश्चन पूछने के तरीके में तो डिफरेंस है ही। प्री में यहां जीएस प्लस सीसेट है pcs में, यहां पर जीएस प्लस हिंदी है आरओ आरओ में, और यहां सिर्फ जीएस है, उसी में रीजनिंग और एप्टीट्यूड दोनों मिला के पूछ लिया है। और मेंस में आप तीनों का सिलेबस उठाइए, देखिए जो भी यूपीपीएससी के किसी भी एग्जाम की तैयारी करना चाहते हैं एस्पिरेंट्स, उनको एक बार पूरा नोटिफिकेशन पढ़ना चाहिए। नोटिफिकेशन में सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट होता है सिलेबस। सिलेबस जरूर पढ़ा करो गुरु, अदरवाइज जो है आपकी बिल्कुल ही जो है लुल्ल मानूंगा मैं आपको कि अगर आप बिना सिलेबस बिना पीवाईक्यू जितना इंपॉर्टेंट है एग्जाम ओरिएंटेड अगर तैयारी करनी है तो ये बेसिक चीजें हैं। अगर आप अपना बेस ही मजबूत नहीं करोगे, सिलेबस ही नहीं पता है, कई सारे लोगों को सिलेबस ही नहीं पता है, वीओ का क्या सिलेबस है, आरओ का क्या सिलेबस है, pcs का क्या सिलेबस है, और uppcs का मेंस के सिलेबस में जितना बड़ा सिलेबस है उतने में कई सारे आरओ beo वाले एग्जाम घुस सकते हैं इसमें। तो कभी भी ये ना कही ना कि pcs, आरओ और beo एक एग्जाम है। बात समझ में आ गई कि नहीं? प्री की जीएस ऑब्जेक्टिव वाले क्वेश्चन थोड़े बहुत कॉमन आप सब जो उसका सिलेबस है वो मान सकते हैं, लेकिन जो क्वेश्चन पूछने का तरीका है वो प्री में जीएस में भी डिफरेंट है, तीनों में, हिंदी में भी डिफरेंट है, मेंस की तो बात ही ना करो, मेंस में तो पूरा ही डिफरेंट है। आप देखेंगे कि जो इन तीनों में से मेरे हिसाब से अभी 2000 आर ओ आर ओ 2023 का पेपर उठा लो जो लीक हो गया था, आर ओ आर ओ 2021 का पेपर उठा लो, ठीक है, uppcs 2021, 22, 23 और 20 वाला पेपर उठा लो, और beo का 2019 वाला उठा लो, उसमें देखो बहुत सारे डिफरेंसेस हैं। मुझे लगता है कि सबसे जो एक्चुअली टफ नहीं मान सकते हैं यहाँ पे आर ओ आर ओ में फैक्ट बहुत ज्यादा स्पेसिफिक पूछते हैं, जो यूपीपीएससी स्पेसिफिक फैक्ट्स हैं वही आपको पढ़ने पड़ेंगे। यूपीपीएससी के आरओ हो गया, चाहे beo हो गया, चाहे pcs हो गया, इन तीनों एग्जाम में किसी की भी तैयारी करके सिलेक्शन भी लेना है गुरु, तो फिर एक तो आपको सिलेबस, नया वाला सिलेबस फॉलो करना पड़ेगा, ट्रेंड और पैटर्न जो लेटेस्ट अपडेट हो रहे हैं उन पे लगातार आपको अपडेट रखना पड़ेगा, लगातार प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, और वो भी ऐसे वैसे नहीं कि पीवाईक्यू की प्रैक्टिस कर रहे हैं, जो एक्चुअली में एग्जाम ओरिएंटेड क्वेश्चन होते हैं, जैसे आर ओ आर ओ 2023 का पेपर आया है उस टाइप के क्वेश्चन में, जैसे आर ओ आर ओ 2021 का पेपर आया है उस टाइप के क्वेश्चन में, उस टाइप के क्वेश्चन की प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, रिवीजन करना पड़ेगा लगातार।
अगर आप study for civil services को फॉलो करते हैं, आर ओ आर ओ 2023 के लिए जो हमने टेस्ट सीरीज दी थी, आप उनमें पहले कई सारे लोग कह रहे थे कि अरे चल इतना टफ तो नहीं पूछते, चल हमने भी पंद्रह साल एग्जाम दिया है, मैं चल बाबा हूं यहाँ का। भाई ये बाबाओं के और ये जो पंद्रह पंद्रह साल एक्सपीरियंस वाले प्लस आजकल जो है कई सारे यूट्यूब में लोग बरगलाने आए, इनसे बचिए आप। जो लोग भी आपको बता रहे हैं कि pcs ro beo exam आसान है, नहीं आसान है, टफ है, मेहनत करनी पड़ेगी, लगातार मेहनत करनी पड़ेगी, सात आठ घंटे पढ़ना पड़ेगा, बहुत ज्यादा कंपटीशन है। आर ओ आर ओ 2023 में आप देखिए 11 लाख लोग फॉर्म भरे हैं। हलवा नहीं गुरु कि किसी का भी 900 का बैच ज्वाइन कर लिया, वीडियो चलो हम इतने टॉप कर देंगे, घंटा टॉप कर पाओगे तुम। तुम उसके सिर्फ रिवेन्यू बढ़ाने का सोर्स हो, सिलेक्शन वगैरह नहीं। जो अफोर्डेबल जो एजुकेशन के नाम पे आजकल स्कैम चल रहे हैं, आप लोगों को ये समझना पड़ेगा कि आपको सिर्फ अफोर्डेबल तैयारी करनी है कि एक्चुअली में जो तैयारी कर रहे हैं उससे सिलेक्शन भी चाहिए। सिलेक्शन चाहिए तो सिर्फ study for civil services को फॉलो करना चालू कर लीजिए। पिछले 9 सालों से हमारा सिर्फ और सिर्फ एरिया रहा है यूपीपीएससी आयोग। तो ये तीन तो मेन एग्जाम है, इसके अलावा भी यूपीपीएससी के जितने भी एग्जाम होते हैं, चाहे जीएस हो, हिंदी हो, और प्लस उसका पीवाईक्यू जितना जरूरी हो, प्लस उसके टेस्ट सीरीज जो हम लाते हैं, एक्चुअली में फ्रेश टेस्ट सीरीज सिर्फ और सिर्फ study for civil services बनाता है। बाकी मार्केट में कहीं से भी टेस्ट सीरीज उठा के देख लो, वो सब पीवाईक्यू दे देते हैं, वो भी जब जो वो वाले जो बहुत पुराने हैं, 2015 से पहले वाले, जो आउट ऑफ ट्रेंड हो चुके हैं। ऐसे बेकार लुल्ल और बेवकूफ टाइप के सवालों को लगाने का कोई फर्क जो है नहीं फायदा होगा। आपको लगाने हैं, प्रैक्टिस करनी है तो एग्जाम ओरिएंटेड क्वेश्चन की प्रैक्टिस करोगे तभी कुछ फायदा होगा। आर ओ आर ओ 2023 की हमारी टेस्ट सीरीज उठा के देख लीजिए और एग्जाम्पल देख लीजिए। जिन लोगों ने आर ओ आर ओ 23 का पेपर दिया हो study for civil services से, प्लीज वो लोग एक एक जो है कमेंट में अपना फीडबैक जरूर देखिए, मतलब भेजिए। कोई और फीडबैक हो, कोई कमेंट हो, कोई सजेशन हो तो आप बता सकते हैं यहाँ पे। बाकी मीठे झूठों से बचो, अदरवाइज फिर तैयारी ही करते रह जाओगे और आप लोग सिर्फ और सिर्फ जो यूनिकॉर्न्स हैं उनके रिवेन्यू बढ़ाने का सोर्स बनकर रह जाओगे अफोर्डेबल कोचिंग के नाम पे। और सिलेक्शन विलेक्शन नहीं होना है, इससे सिलेक्शन होना है तो एक्चुअली में जो एग्जाम की रिक्वायरमेंट है वो करना पड़ेगा। pcs में रिक्वायरमेंट क्या है? pcs के प्री में आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, पढ़ाई करनी पड़ेगी, लेटेस्ट ट्रेंड और पैटर्न पे पकड़ मजबूत रखनी पड़ेगी, लगातार प्री की भी प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, मेंस के आंसर राइटिंग करनी पड़ेगी, मेंस के जितने जो पॉइंट्स हैं लिखे हुए हैं उसकी थ्योरी अंडरस्टैंडिंग समझनी पड़ेगी, पीवाईक्यू की एनालिसिस करनी पड़ेगी, हिंदी की थ्योरी पढ़नी पड़ेगी, हिंदी की टेस्ट सीरीज लिखनी पड़ेगी, उस पर फीडबैक चाहिए होगा आपको, ऐसे लिखने पड़ेंगे बाकायदा। आरओ में भी आपको लगातार आजकल का पैटर्न देख लीजिए, री एग्जाम जो होने वाला है, जो अभी हुआ था 11 फरवरी को, जो लीक हो गया था, उसके देख लीजिए सवाल, वो उस टाइप के ही सवाल लगाने पड़ेंगे, उस टाइप का ही कंटेंट पढ़ना पड़ेगा आपको, तभी होगा।
Study for civil services का बैच चल रहा है आर दो हज़ार तेईस का री एग्ज़ाम का, और हमारे क्वेश्चन एग्ज़ाम ओरिएंटेड अभी से नहीं, जब से हमने चालू किया तब से हैं। इसीलिए कई बार हम पे आरोप लगते हैं कि आप जो है ज़्यादा कठिन पूछते हो। ज़्यादा कठिन नहीं पूछते हैं, जो हम पूछते हैं वो एक्चुअली आयोग जो है धीरे धीरे अडॉप्ट कर ही लेता है। देखिए अभी आर ओ दो हज़ार तेईस में क्या खेला हो गया, कई लोग जो है देख लिए होंगे, और जो इधर उधर की वनडे कोचिंग में छह छह रुपए में बैच है, पचास वीडियो देख के आ गए। अरे वीडियो देख के क्या हो जाएगा जब खुद नहीं प्रैक्टिस कर रहे हो भाई? आप बात समझ रहे हो कि नहीं? तो मेरा सिंपल मकसद यही है कि स्टूडेंट को सच्चाई बताना, कड़वा सच्ची बताऊंगा मैं, बाकी और कोई चीजें हो तो आप पूछ सकते हैं। तो आधे थे ये नहीं तैना है ती आलो पीतियत और बियो की एक था तैयारी कल के थिलेक्थन भी लिया जा सकता है। बात समझ में आ गई? दाओ थिलो।